नमस्कार, City Post live के इस राजनीतिक हलचल कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्युष। इस कार्यक्रम के तहत हम आपके लिए राजनीतिक हलचल की खबरें लाते हैं। आज सुबह सुबह rjd के दफ्तर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया, जिसमें bjp jdu के दो नेता शामिल हो गए और rjd इसे बहुत बड़ी सफलता बता रही है, क्योंकि दोनों नेता अररिया से आते हैं, यानी अररिया लोकसभा क्षेत्र से आते हैं और दोनों ही bjp jdu छोड़कर आज rjd में शामिल हो गए। tejashwi yadav आने वाले थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में, लेकिन नहीं आए। शायद वो तेज प्रताप से जुड़े सवालों से बचना चाहते थे, लेकिन भाई वीरेंद्र रहे, रामचंद्र पूर्वे रहे और दूसरे तमाम नेता थे rjd के। लेकिन जब तेज प्रताप से जुड़े सवाल पत्रकारों ने पूछना शुरू किया, भाई वीरेंद्र ने तो जवाब दे दिया, कहा कि तेज प्रताप rjd के नेता नहीं है, rjd के नेता लालू यादव हैं, rabri devi हैं और tejashwi yadav हैं और उनके विद्रोह का कोई असर पार्टी की सेहत पर चुनाव में नहीं पड़ेगा। लेकिन रामचंद्र पूर्वे भागते दिखे और आलोक मेहता मीडिया के सवालों के जवाब से बचते दिखे, यानी रामचंद्र पूर्वे और आलोक मेहता तो भाग खड़े हुए, तेज प्रताप के बारे में कुछ भी बोलने को तैयार नहीं थे। लेकिन भाई वीरेंद्र ने मोर्चा थाम लिया और उन्होंने कहा कि tejashwi yadav ही rjd के नेता हैं, लालू यादव नेता हैं, rabri devi नेता हैं और जो चाहेंगे वही पार्टी में होगा और तेज प्रताप के बगावत का कोई मतलब नहीं है। तो ये बड़ी खबर है आज के राजनीतिक गलियारे से। upedra kushwaha पर सबकी नज़र टिकी हुई है। कल वो अपने पार्टी के सभी उम्मीदवारों की सूची सार्वजनिक कर सकते हैं। अभी तक उन्होंने पार्टी के उम्मीदवारों का नाम का खुलासा नहीं किया है। केवल जमुई से भूदेव चौधरी चुनाव मैदान में हैं, बाकी चार सीटों से कौन लड़ेगा अभी तक खुलासा नहीं हुआ है। वैसे upedra kushwaha काराकाट से ही लड़ेंगे, ये तय है। उजियारपुर से जेपी वर्मा का नाम चल रहा है, देखिए क्या होता है, क्योंकि जेपी वर्मा भी काफ़ी प्रभावशाली नेता हैं और उनकी पकड़ है उस इलाके में, तो उनको सीट दिए जाने की चर्चा है, लेकिन अभी तक इस पर मुहर नहीं लगी है कुशवाहा की। मोतिहारी बेतिया सीट से अभी तक तय नहीं हुआ है कि कौन चुनाव लड़ेगा, लेकिन मोतिहारी से ज़्यादा संभावना है कि अखिलेश सिंह के बेटे आकाश सिंह को टिकट मिल सकता है rlsp का। upedra kushwaha के पार्टी के उम्मीदवार हो सकते हैं कांग्रेस पार्टी के नेता अखिलेश प्रसाद सिंह के बेटे आकाश। और दूसरी बड़ी खबर यह है कि प्रधानमंत्री आज अपने चुनावी सभा को संबोधित करने जमुई पहुंचे। चिराग पासवान के पक्ष में उन्होंने वोट मांगा। फिर इसके बाद गया में वो सभा किया और प्रधानमंत्री ने अपने दोनों सभाओं में अपनी उपलब्धियां गिनाई और विपक्ष पर जोरदार हमला किया। उन्होंने कहा कि कुछ लोग हैं जो भारत को बांटना चाहते हैं, भारत में दो प्रधानमंत्री की मांग कर रहे हैं, एक जम्मू कश्मीर का प्रधानमंत्री हो और एक बाकी भारत का। क्या दो प्रधानमंत्री देश को मंजूर है? तो जो लोग थे, जो समर्थक थे उनके, उन्होंने प्रधानमंत्री के सवाल का जवाब दिया, नहीं, केवल एक प्रधानमंत्री ही देश का होना चाहिए, यानी जम्मू कश्मीर को अलग देश का दर्जा किसी भी कीमत पर नहीं मिलनी चाहिए। तो देशभक्ति का जज्बा जगा रहे हैं प्रधानमंत्री और राष्ट्रवाद के मुद्दे को ही सबसे बड़ा चुनावी मुद्दा बना रहे हैं। आज पहली बार रविशंकर प्रसाद ने City Post live के साथ खास बातचीत में ये खुलासा कर दिया है कि उनका भी चुनावी मुद्दा राष्ट्रवाद ही होगा, देशभक्ति ही होगा। विकास कार्यों को भी गिनाया, उन्होंने अपने विकास कार्यों को भी गिनाया, लेकिन सबसे बड़ा मुद्दा, चुनावी मुद्दा राष्ट्रवाद और देशभक्ति को बताया। और उन्होंने राहुल गांधी पर भी तीखा हमला बोला और कहा कि राहुल गांधी अपनी सीट पर उनको भरोसा नहीं है कि वो जीतेंगे और डर कर उन्होंने दूसरों जगह से भी चुनाव लड़ने का फैसला लिया है। तो उन्होंने एक अलग ही आरोप लगा दिया है राहुल गांधी पर। और अगली खबर बिहार की राजनीतिक गलियारे से यही है कि जीतन राम मांझी की पार्टी ने कहा है कि उनकी सुरक्षा घटा दी गई है, जबकि उनके जान पर खतरा है, नक्सलियों के निशाने पर है, आतंकियों के निशाने पर है, उन पर कई बार हमले हो चुके हैं, फिर भी उनकी सिक्योरिटी घटा दी गई है और उन्होंने जीतन राम मांझी की हत्या की साजिश की आशंका जताई है। तो danish rijwan हैं, राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं हम पार्टी के, उन्होंने बड़ा आरोप लगाया है कि जीतन राम मांझी की हत्या चुनाव में हो सकती है और ये बहुत बड़ी साजिश है बिहार सरकार की। तो उन्होंने सुरक्षा अविलंब बढ़ाने की मांग की है। तो बिहार के राजनीतिक गलियारे से ये तमाम खबरें आ रही हैं और जिस खबर पर आपकी नज़र बनी हुई है मुकेश सहनी की सीट पर खगड़िया, जहां से आज उन्होंने नामांकन पर्चा दाखिल किया है। मुकेश सहनी ने जीत का दावा किया है और कहा है कि कृष्णा यादव जो rjd की बागी उम्मीदवार थी वो मान गई हैं, दोनों में भाई बहन का रिश्ता कायम हो गया है और अब उनके जीत के राह की रोड़ा वो नहीं बनेंगी। लेकिन वहाँ से जिस तरह से एलजेपी ने फिर से महबूब अली कैसर को चुनाव मैदान में उतार दिया है, वहाँ पर rjd का जो एम वाई समीकरण है उसके टूटने का के आसार हैं। तो अगर एम वाई समीकरण टूटता है, अल्पसंख्यक अगर अपने समाज के उम्मीदवार महबूब अली कैसर के पक्ष में वोट करते हैं तो मुश्किल हो जाएगी mahagathbandhan के लिए वहाँ जीतना। तो mahagathbandhan की चुनौती बढ़ सकती है। तो मुकेश सहनी जोर लगाए हुए हैं क्योंकि वीआईपी पार्टी के सुप्रीमो हैं और वो किसी भी कीमत पर सीट जीतना चाहते हैं। उनकी दो सीटें और भी हैं, मधुबनी की सीट है जहां से अभी तक उन्होंने पता नहीं खुला है कि किसको चुनाव लड़ाएंगे, लेकिन अली अनवर जो jdu के पूर्व सांसद थे, राज्यसभा सांसद, वो भी दावेदार हैं और सुमन महासेठ भी वहां से दावेदार हैं। तो देखिए अब सुमन महासेठ को वीआईपी पार्टी के सुप्रीमो अपना उम्मीदवार बनाते हैं या अली अनवर को बनाते हैं जो jdu के राज्यसभा सांसद हैं। तो इस सीट पर भी लोगों की नज़र टिकी हुई है। मुजफ्फरपुर से उम्मीदवार के नाम का वो ऐलान कर चुके हैं, केवल एक ही मधुबनी सीट पर उन्होंने ऐलान नहीं किया है।
अब मानकर चलिए कि सभी पार्टियों ने अपने सभी उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया है, केवल upedra kushwaha ही बाकी हैं जिन्होंने अभी तक ऐलान नहीं किया है। कल ऐलान कर देंगे और तब जो सस्पेंस है माधव आनंद को लेकर कि वो उम्मीदवार होंगे या नहीं मोतिहारी से, पर्दा हट जाएगा। और हम पार्टी से दूसरी बड़ी खबर ये आई है कि हम पार्टी में एक और बड़ी टूट हो गई है। जी हाँ, महाचंद्र प्रताप सिंह जो महाराजगंज से चुनाव लड़ना चाहते थे, टिकट नहीं मिला तो उन्होंने बगावत कर दी है। हम पार्टी के दूसरे नेता हैं पूर्व विधायक पूर्व मंत्री अजीत, उन्होंने भी बगावत कर दी है, वो भी मुजफ्फरपुर से चुनाव लड़ना चाहते थे। और दोनों ही नेताओं ने अपने समर्थकों के साथ आज आईएमए हॉल में एक कार्यक्रम का आयोजन किया और हम पार्टी यूनाइटेड बनाने का ऐलान कर दिया। तो nitsh kumar की पार्टी जब टूटी थी, जीतन राम मांझी मुख्यमंत्री पद से हटे थे, उनके साथ नौ मंत्रियों ने nitsh kumar का साथ छोड़ दिया था और सभी चले गए थे जीतन राम मांझी के साथ, और उसमें से ज़्यादा स्वर्ण थे, लेकिन एक एक करके सब जीतन राम मांझी को छोड़ते चले गए। आज महाचंद्र प्रसाद ने आरोप लगाया कि मांझी के साथ सबसे ज़्यादा मजबूती के साथ स्वर्ण समाज खड़ा था, उसके नेता खड़े थे, लेकिन उनकी अनदेखी पार्टी में हुई है और जाति के आधार पर टिकट का बंटवारा हुआ है। हम पार्टी के नेता महाचंद्र प्रसाद ने यह भी आरोप लगा दिया है कि जीतन राम मांझी को कहने के लिए तीन सीटें मिली हैं, लेकिन उनकी दो सीटों पर लालू यादव ने अपने पसंद का उम्मीदवार उतारा है। तो बहुत बड़ा आरोप लगा दिया है हम पार्टी ने। और दूसरी बड़ी खबर यह है कि लालू यादव के हाई प्रोफाइल साले साधु यादव ने बगावत का बिगुल फूंक दिया है। साधु यादव ने आज खुलकर लालू राबड़ी पर हमला बोला है और तेजस्वी को हवा हवाई नेता करार दे दिया है। उनका कहना है कि तेजस्वी गंभीर राजनीति नहीं कर रहे हैं, वो हेलीकॉप्टर में केक काट रहे हैं, यानी मौज मस्ती कर रहे हैं और उन्होंने पार्टी को तो खड़ा किया नहीं है। लालू यादव ने खून पसीने से जिस पार्टी को खड़ा किया था उस पार्टी का टिकट वो बेच रहे हैं। तो बहुत बड़ा गंभीर आरोप साधु यादव ने अपने बहनोई, अपनी बहन और अपने भगिने पर लगा दिया है। साधु यादव ने तेज प्रताप पर भी आरोप लगाया है कि तेज प्रताप कोई स्टैंड नहीं लेते हैं, कभी भी पीछे कदम खींच लेते हैं और उन पर भरोसा करने, करना संभव नहीं है। लेकिन साथ ही तेज प्रताप का समर्थन भी किया है और कहा है कि तेज प्रताप की सभी मांगें जायज़ हैं और उनकी मांगों पर गंभीरता से लालू यादव को विचार करना चाहिए। तो साधु यादव आक्रामक तेवर में हैं और उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वाल्मीकि नगर से चुनाव लड़ेंगे और मानकर चलिए कि साधु यादव वाल्मीकि नगर से बसपा के उम्मीदवार हो सकते हैं। राजनीतिक गलियारे से आज बस इतना ही। आपको ये खबर अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ खूब शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।